Gulab jamun तो आप सबने खाए होंगे, पर घर के बने gulab jamun की बात ही अलग होती है। तो सबसे पहले आपको पनीर और खोआ दोनों को ले लेना है, क्योंकि इसी से हम अपना gulab jamun बनाएंगे। तो आपको ना खोआ को सबसे पहले एकदम अच्छे से ना मसल मसल के एकदम सॉफ्ट बना देना है। और पनीर को ना सॉफ्ट बनाने में टाइम लगेगा क्योंकि ये ना थोड़ा हार्ड है, मार्केट वाली है ना, इसीलिए तो हमने पहले इसको कद्दूकस कर लिया है अच्छे से, खूब सारा कद्दूकस कर लिया है। और पनीर और खोआ इन दोनों से ही हमारे gulab jamun बहुत टेस्टी एकदम मार्केट जैसे सॉफ्ट सॉफ्ट बन के तैयार हो जाएंगे। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पनीर को भी ना एकदम अच्छे से मसल मसल के इसको भी सॉफ्ट बनाना है। तो ये देखिए, ये मेरा खोआ है, आप देख सकते हैं मैंने इसको कितना अच्छा सॉफ्ट कर दिया। और ये मेरा पनीर है, ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये एकदम बहुत अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है, एकदम मुलायम, एकदम बहुत सॉफ्ट लगेगा। तो यहाँ पर मैंने पनीर और वो खोआ दोनों को मिक्स कर दिया, नॉर्मली जैसे मिक्स करते हैं, और मिक्स करके ये देखिए मैंने एक डो बना लिया। अब देखिए इसका मैं ना इतना सॉफ्ट हो गया कि इसमें क्रैक नहीं आ रहे हैं। तो आपको इसी तरह का करना है, अगर क्रैक आ रहे हैं तो आपको थोड़ा और मसलने की ज़रूरत है। तो अब मैं मेरा चाशनी या मेरा रेडी हो चुका है। मैंने यहाँ पे दो कप चीनी और एक गिलास पानी लिया। आप चाशनी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, अगर आप कम मीठा खाते हो तो कम मीठा। उसके बाद आपको तेल गरम कर देना है और ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं करना है, पहले हाई फ्लेम करिएगा फिर मीडियम पे कर दीजिएगा। और ये gulab jamun मैंने डाले हैं, तो देखिए इसको बहुत ध्यान से रखना होगा वरना ये नीचे पकड़ने लगता है, ठीक है। तो मेरा ये एक साइड से हो चुका है, अब मैं इसको पलट रही हूँ। वीडियो देखते देखते मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को पक्का से लाइक करना मत भूलिएगा। तो ये देखिए यहाँ पर मेरे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल देंगे और चाशनी में डाल देंगे, ठीक है। तो ये देखिए पूरे हो चुके हैं, आगे पीछे से दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई, तो मैंने इन्हें निकाल दिया। अब हम इसे चाशनी में डालेंगे, ठीक है। तो ये देखिए ये मेरी चाशनी ठंडी हो चुकी है और यहाँ पे मैं एक एक करके सारे gulab jamunों को डाल रही हूँ। आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि इसको आपको एक दिन के लिए तो छोड़ना पड़ेगा, तब तक इसके अंदर पूरी अच्छे से चाशनी ये पी लेगा और तब ये मार्केट जैसा टेस्ट देगा। Thanks for watching.